नमस्कार दोस्तों, आपका मैं स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल NIFTY INDIA में। तो दोस्तों, आज हम निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी की डेली एनालिसिस करेंगे, जिसमें अभी मैंने डेली एनालिसिस निफ्टी फिफ्टी की पहले करेंगे और उसके बाद बैंक निफ्टी की करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं चार्ट पर निफ्टी का मैंने डेली चार्ट लगा रखा है। कभी भी एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले हमें बड़े टाइम फ्रेम से ही स्टार्ट करनी चाहिए, जिससे कि हम एक्चुअली देख पाएँ कि अभी मार्केट में क्या चल रहा है। तो अगर हम डेली चार्ट पे देखें तो निफ्टी फिफ्टी का जो ये स्विंग हाई था, जो कि समथिंग धीरे धीरे सन 2000 मार्च 2020 से कंटिन्यू चल रहा था ये हाई, उसके बाद मार्केट ने पहला स्विंग हाई, ये अपना स्विंग लो ये वाला यहाँ पर इस पॉइंट के आसपास तोड़ा और इस पे भी उसने पहले एक बार सपोर्ट लिया था और फिर उसके बाद उसने वापस एक बार पुल बैक लेके और फिर से पुल डाउन दिया है। तो अब अभी अगर देखा जाए तो डेली टाइम फ्रेम के अनुसार निफ्टी फिफ्टी अभी जो है डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है। पर कुछ दिनों से जो हम दो तीन दिनों से देख रहे हैं मार्केट में आई पॉजिटिविटी के कारण जो है मार्केट हमारा पुल बैक ले रहा है। तो इसे क्या हम ये मान लें कि मार्केट का बॉटम लग चुका है? तो हाँ, अगर इसे हम आवरली टाइम फ्रेम में चेंज करते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि मार्केट का बॉटम लग चुका है। तो आप लोग दोस्तों यहाँ देख सकते हैं, एक मिनट दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि पहले मार्केट ने इस पॉइंट पे अपना लो बनाया था और अब निफ्टी फिफ्टी ने एक और बार इस पे अपना लो बनाया। तो ओवरऑल जो कि कहा जाता है कि मार्केट के किसी हाई के लिए कभी सिंगल हाई नहीं होता और कभी सिंगल लो नहीं होता, तो एक तरीके से मार्केट ने डबल बॉटम बना लिया है और उसके बाद आवरली कैंडल पे उसने अपना ये वाला रेजिस्टेंस भी, जो कि डब्लू पैटर्न का ब्रेकआउट कहते हैं, उसे ब्रेक करके उसी के पास ट्रैवल कर रहा है। लेकिन अभी देखा जाए तो आज मार्केट पूरी तरीके से चौपी रहा और इसी रेंज में उसने कामकाज किया, जिसके कारण आज भी ये क्लियर नहीं हो पाया कि मार्केट ने अपने आप को अप मूव के लिए तैयार कर लिया है या नहीं किया है।
इसके लिए अगर हम ये कहें कि मार्केट अप मूव के लिए तैयार हो गया है तो उसे कहीं ना कहीं जो कि ये डेली टाइम फ्रेम में आपका ट्रेंड लाइन दिख रही है, इसको भी तोड़ना पड़ेगा। तब कहीं ना कहीं हमें लगेगा कि daily time frame, hourly time frame and daily time frame दोनों में क्या कहते हैं मार्केट अप मूव के लिए तैयार हो चुका है। तो देखते हैं दोस्तों, अभी तो उम्मीद ऐसा लग रही है कि इसी रेंज में कहीं ना कहीं मार्केट को अच्छा खासा टाइम स्पेंड करना होगा, क्योंकि जो इतने दिनों की बड़ी मूव के बाद गिरावट आई है वो इतनी जल्दी अगर रिकवर हो जाएगी तो कहीं ना कहीं ये मार्केट के लिए भी अच्छा नहीं होगा। अगर यही यहाँ पर पहले टाइम अपना स्पेंड करे मार्केट और उसके बाद क्या कहते हैं कहीं आगे बढ़े तो लगेगा कि हाँ मार्केट अप मूव के लिए तैयार है, क्योंकि इतनी जल्दी तुरंत मार्केट की डाउन ट्रेंड के बाद रिकवरी का कोई मतलब नहीं बनता। तो दोस्तों आज हम देखते हैं कि निफ्टी फिफ्टी ने पाँच मिनट की कैंडल पे कि इंट्राडे कैसा रहा। एक मिनट दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मार्केट ने आज अपने आप को पॉजिटिव प्लस में ओपनिंग दी थी और उसके बाद सीधे क्या कहते हैं एक क्रैश दिखाया था, जिसके बाद से सबको हल्का लगने लगा था कि हाँ यहाँ से मार्केट गिर जाएगा। लेकिन मार्केट ने फिर बहुत ही अच्छी रिकवरी दिखाई और अपने ओपनिंग प्राइस के हिसाब आसपास तक का फिर से एक बार हाई लगाया, जो कि सत्रह पाँच सौ छत्तीस है। तो आज मार्केट में कहीं ना कहीं ये एफ आई एस की बहुत बड़ी ऑप्शन सेलिंग की पोजीशंस भी थी, जो कि कल के डाटा से आप लोग देख सकते हैं, जिसके कारण आज मार्केट पूरा का पूरा चौपी रहा और मार्केट ने अपना किसी भी प्रकार का कोई डायरेक्शन नहीं दिया। तो कल के लिए दोस्तों हमारे क्या लेवल निकलते हैं, कल के लिए हमारा फर्स्ट लेवल यही निकलता है जिस पे क्या कहते हैं मार्केट ने पहले ओपनिंग दी और उसके बाद एक बार और उस लेवल को टेस्ट किया और उसके ऊपर नहीं जा पाया। सत्रह हज़ार पाँच सौ इकतालीस, सत्रह हज़ार पाँच सौ इकतालीस को अगर मार्केट कल गैप अप या किसी भी तरीके से आधा पौन घंटा उस प्राइस के ऊपर होल्ड करता है, मतलब दस, दस बजे या सवा दस बजे तक अगर होल्ड करता है तो हम कह सकते हैं कि हाँ मार्केट ऊपर निफ्टी फिफ्टी जाने के लिए तैयार है। लेकिन इसके साथ दोस्तों इसका अगर हम लेवल देखें तो हमारे पास कोई बहुत ख़ास टारगेट नहीं ले सकते इसमें हम। इसमें हमारा नेक्स्ट टारगेट जो है ये सत्रह हज़ार छः सौ, सत्रह हज़ार छः सौ का ही टारगेट आएगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखें कि अगर सत्रह हज़ार पाँच सौ चालीस के ऊपर आप बाई करते हैं तो सत्रह हज़ार छः सौ पे अपना प्रॉफिट ज़रूर बुक कर लें, क्योंकि इस के बाद हमें लगता है कि मार्केट अप मूव में अगर जाना भी है तो बहुत फंस फंस के जाएगा। हाँ, अगर सत्रह हज़ार छः सौ के ऊपर भी होल्ड करता है तो फिर आप ईजिली सत्रह हज़ार आठ सौ तक के टारगेट ले सकते हैं। सेम थिंग अगर हम सेल साइड की लेवल को फाइंड करें तो अगर हम सेल साइड के लेवल को फाइंड करें तो ये सत्रह हज़ार चार सौ साठ, सत्रह हज़ार चार सौ साठ के नीचे हम सेल भी कर सकते हैं, जिसमें हमारा पहला टारगेट सत्रह हज़ार तीन सौ तिरासी और दूसरा टारगेट सत्रह हज़ार तीन सौ अठारह आता है। दोस्तों डाउन मूव में आपके पास ज़्यादा लंबी टारगेट मिलने के चांसेस हैं और अगर सत्रह हज़ार तीन सौ सोलह भी सेकंड टारगेट बीट हो जाता है और थोड़ी देर आपको होल्ड करता है तो आपको फिर ये मार्केट इस निफ्टी फिफ्टी इस गैप को फिल करने के लिए ज़रूर आएगा और उसके बाद सत्रह हज़ार दो सौ छियालीस तक का थर्ड टारगेट भी आपको मिल सकता है। तो दोस्तों अपनी पोजीशन को जो है मैनेज रखें और पोजीशन साइजिंग को हमेशा डेली डेली ट्रेंड के साथ रखें, जिसमें डाउन ट्रेंड में आप अपनी पोजीशंस को काफ़ी अच्छा रख सकते हैं और अप मूव के लिए आप पोजीशंस थोड़ी कम रख सकते हैं। और डाउन ट्रेंड में आपके पास जहां टारगेट भी अच्छे हैं तो रिस्क रिवॉर्ड कम है, तो रिस्क रिवॉर्ड अगर अच्छा चल है तो आप यहां पे अपने ज़्यादा पोजीशंस को रख के और अपने बीच बीच में प्रॉफिट को बुक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हुई निफ्टी फिफ्टी की एनालिसिस। अब हम चलते हैं सीधे बैंक निफ्टी पे। तो दोस्तों ये बैंक निफ्टी का आप पाँच मिनट का चार्ट लगाए, एक मिनट इसकी वन डे कैंडल्स चार्ट पे लगाते हैं। तो दोस्तों आप देख रहे हैं ये बैंक निफ्टी का वन डे का चार्ट है, जिसमें बैंक निफ्टी का भी वही मार्च 2020 के बाद से अगर देखा जाए तो फर्स्ट स्विंग लो ये अड़तीस हज़ार पाँच सौ पंद्रह का टूटा था, जिसके बाद से जो है बैंक निफ्टी का भी डाउन ट्रेंड चल रहा है और उस डाउन ट्रेंड को बैंक निफ्टी ने कहीं ना कहीं अपने डेली कैंडल पे चेंज कर लिया है, जबकि आपको मैंने दिखाया निफ्टी फिफ्टी ने अभी डाउन ट्रेंड ट्रेंड लाइन के अनुसार चेंज नहीं किया है, लेकिन बैंक निफ्टी ने उसके ऊपर दो दिन की कैंडल्स दे दी है। लेकिन दोस्तों अगर हम देखें तो बैंक निफ्टी भी अपने एक काफ़ी अच्छे रेजिस्टेंस पे आके फंस रहा है।
जिसमें उसका 700 सॉरी दोस्तों, इस रेजिस्टेंस के आसपास ही क्या कहते हैं ट्रैवल कर रहा है और वो एक रेंज के अंदर फंस गया है सैंतीस हज़ार और सैंतीस हज़ार सात सौ। तो अभी सैंतीस हज़ार सात सौ तक नहीं गया है, बट क्या कहते हैं सैंतीस हज़ार के ऊपर सस्टेन कर रहा है। अगर ये ट्रेंड सही है तो बैंक निफ्टी ईजिली सैंतीस हज़ार सात सौ और उसके बाद अड़तीस हज़ार पाँच सौ तक भी जाने की उम्मीद रखता है। तो दोस्तों हमें बैंक निफ्टी के अगर हम देखें तो बैंक निफ्टी के पाँच मिनट के कैंडल्स पे हम चल के इसके इंटरडे को देखते हैं। तो दोस्तों बैंक निफ्टी को भी आप जैसा कि देख पा रहे हैं, बैंक निफ्टी भी आज पूरे दिन एक रेंज के अंदर काम काज किया है बैंक निफ्टी ने और कोई भी ख़ास मूवमेंट नहीं दी है। तो इसका कारण यही है कि मार्क बैंक निफ्टी ने जो दो दिन में बहुत अच्छा मूव दिखाया था और कल एफ आई एस की ऑप्शन सेलिंग की पोजीशंस काफ़ी हैवी थी, तो आज एक्सपायरी वीकली एक्सपायरी थी जिसमें आज मैंने पोजीशंस को मैनेज किया गया है और बैंक निफ्टी को इस वजह से कहीं ना कहीं उसी लेवल पे जो ओपनिंग प्राइस था उसी के आसपास एक्सपायर कराया गया है। तो दोस्तों कल अगर के लिए अगर हम बैंक निफ्टी के लेवल्स निकालें तो एक मिनट दोस्तों, कल के लिए बैंक निफ्टी का बाइंग लेवल आता है सैंतीस हज़ार तीन सौ बयासी के ऊपर। अगर बैंक निफ्टी आपको मिलता है तो आप बाई करें और सैंतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस हज़ार सॉरी दोस्तों छत्तीस हज़ार नौ सौ के अगर नीचे मिलता है तो आप लोग सेल करें। सेल में बैंक निफ्टी में आपको सैंतीस हज़ार सात सौ तक का जो कि एक गैप गैप अप के द्वारा बैंक निफ्टी ने तोड़ा था, आपको छत्तीस हज़ार आठ सौ तक का आराम से लेवल मिल जाएगा। और फिर उसके बाद सेकंड टारगेट आप छत्तीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन तक का भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों छत्तीस हज़ार पाँच सौ सत्तावन के आसपास आप अपना प्रॉफिट ज़रूर बुक कर लें, क्योंकि मार्केट इसमें बहुत वॉलेटाइल चल रहा है और कभी भी अपना मूव ऊपर की तरफ भी कर सकता है। तो दोस्तों इसी के साथ आज की हमारी एनालिसिस समाप्त होती है। अगर दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें, ताकि मैं आपके लिए डेली एनालिसिस में जो है ऐसे अच्छे अच्छे कंटेंट्स लाता रहूँ। हाँ दोस्तों, मैं आपको एक स्टॉक्स का भी एक चार्ट दिखाना चाहता हूँ, जिसके बारे में कहीं ये पहले सौ दो सौ रुपये का स्टॉक्स हुआ करता था और अभी काफ़ी समय से ये वीक चल रहा था, बट अभी-अभी इसमें कहीं ना कहीं एक मूवमेंट आता हुआ दिख रहा है।
VODAFONE IDEA दोस्तों अगर आप देखेंगे तो VODAFONE IDEA एक मैं इसका वीकली चार्ट डालता हूँ। एक मिनट दोस्तों, आप देखिए दोस्तों VODAFONE IDEA जो पहले कभी 120 पे काम काज करता था, उसके जो है स्टॉक्स में काफ़ी दो तीन साल पहले काफ़ी तेज़ी से गिरावट आई थी और वो अपने इस फेस में आकर फंस कर रह गया था, जो कि 10-20 रुपए के आसपास का था। तो अब अगर मैं दोस्तों इसका आपको अभी की लाइव पिक्चर दिखाऊं तो इसमें कहीं ना कहीं दोस्तों आप वॉल्यूम कैंडल्स को भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम एक्यूमुलेशन चल रहा है और इस प्राइस में भी कहीं धीरे-धीरे कोई बड़ा व्यक्ति इसको धीरे-धीरे एक्यूमुलेट कर रहा है। तो दोस्तों अगर आप देखें कि इससे पहले इस स्टॉक्स में किसी भी प्रकार का वॉल्यूम ना के बराबर था, कोई ख़ास वॉल्यूम नहीं था, और अभी आप देखेंगे दोस्तों तो इसमें कितना ज़्यादा वॉल्यूम आ रहा है। तो दोस्तों इसके इस हिसाब से वीकली कैंडल के हिसाब से उसने एक बहुत अच्छा ट्रेंड भी बनाया, जिसको अगर आप देखें एक थोड़ा सा कप एंड हैंडल्स टाइप का पैटर्न दिख रहा है। एक मिनट दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों कप एंड हैंडल टाइप का एक पैटर्न दिख रहा है। अगर आप इसे थोड़ा देखें, ये कप और ये एंड हैंडल। तो दोस्तों इस हैंड इतने लंबे पीरियड के बाद अगर इस कप एंड हैंडल पैटर्न का की खासियत ये होती है कि ये काफ़ी लंबे टाइम फ्रेम के बाद अगर बनता है तो इसके बहुत ही चांसेस होते हैं कि ये एक ट्रेंड रिवर्सल देगा और VODAFONE IDEA को काफ़ी ऊपर ले जा सकता है। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने VODAFONE IDEA पे ध्यान नहीं दिया है तो इसे ध्यान दें और आप इसकी डेली कैंडल्स को भी देखें। एक मिनट दोस्तों, आप देखें इसमें एक काफ़ी अच्छी लगातार तेज़ी का मूव्स देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि VODAFONE IDEA काफ़ी अच्छा कर सकता है और इसके टारगेट्स भी अगर हम देखें तो एक मिनट, इसके टारगेट्स दोस्तों कम से कम पहला टारगेट ही अट्ठारह रुपये बीस पैसे, अठारह रुपये दस पैसे, थोड़ा बहुत उन्नीस बीस, और सेकंड टारगेट दोस्तों हम बीस रुपये और थर्ड टारगेट तेईस रुपये तक VODAFONE IDEA को काफ़ी जल्दी जाते हुए देख रहे हैं। तो दोस्तों इसे आप मेरा JACKPOT STOCK समझें और इसे अगर आप चाहें तो इसे आप ट्रेड में ले सकते हैं। हाँ दोस्तों, इसके साथ डिस्क्लेमर है कि इस वीडियो में बताए गए किसी भी कंटेंट्स में मेरी कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी। अगर आपके प्रॉफिट एंड लॉस के आप खुद स्वयं जिम्मेदार होंगे तो कृपया अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछ कर ही कामकाज करें। तो दोस्तों इसी के साथ मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thanks, thank you, bye bye.